नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पंचायत चुनाव तीसरे चरण में सत्तर प्रतिशत मतदान। Jharkhand में पंचायत चुनाव का तीसरा चरण मंगलवार को शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हो गया है। बता दें, ग्रामीण क्षेत्र में वोटरों के बीच चुनाव को लेकर जबरदस्त उत्साह देखा गया। उन्नीस जिलों में कुल सत्तर पॉइंट पाँच चार फीसदी वोटरों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। इसमें से सर्वाधिक उनासी फीसदी वोट देवघर जिले में पड़े, जबकि सबसे कम इकसठ फीसदी वोट गुमला जिले में डाले गए हैं। देवघर के अलावा पूर्वी सिंहभूम में अठहत्तर प्रतिशत, धनबाद में चौहत्तर और बोकारो में तिहत्तर फीसदी वोट पड़े। बता दें, तीसरे चरण की मतगणना सबसे आखिर में चौथे चरण के चुनाव के बाद इकतीस मई को होगी। मतदान की शुरुआती दो घंटे में मतदान काफ़ी धीमा रहा। दो घंटे में मात्र उन्नीस फीसदी वोट पड़े थे। Jharkhand में तीस मई तक बारिश। मौसम केंद्र रांची ने Jharkhand के कई जिलों में आंधी के साथ बारिश की चेतावनी दी है। साथ ही वज्रपात की भी संभावना जताई है। इस दौरान हवा की गति तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलने की संभावना जताई गई है। इसको लेकर विभाग ने ऑरेंज और येलो अलर्ट भी जारी किया है। बता दें, पच्चीस और छब्बीस मई दो हज़ार बाईस को राज्य के पूर्वी और निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं कहीं हल्के दर्ज की बारिश की संभावना है। वहीं सत्ताईस मई को राज्य के पूर्वी भागों में कहीं कहीं हल्के दर्ज की बारिश की संभावना है। इसके अलावा अट्ठाईस मई को राज्य के पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं कहीं हल्के दर्ज की बारिश की संभावना जताई गई। साथ ही उनतीस और तीस मई को राज्य में कहीं कहीं हल्के मध्य दर्ज की बारिश का पूर्वानुमान किया गया है। C M Hemant Soren mining lease case अब एक जून को सुनवाई। Jharkhand हाईकोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने राज्य सरकार की ओर से वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल, हेमंत सोरेन की ओर से वरीय अधिवक्ता मुकुल रोहतगी व अधिवक्ता अमृतांश वत्स तथा ई डी की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता तुषार मेहता की दलील सुनने के बाद पी I L की मेंटेनेबिलिटी पर सुनवाई के लिए एक जून की तारीख तय की है। खंडपीठ ने कहा है कि इकतीस मई तक जिस किसी पार्टी को जवाब दायर करना हो या जवाब पर प्रति उत्तर दायर करना हो वह दायर कर दे। इसके बाद कोर्ट समय नहीं देगा। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन माइनिंग लीज आवंटन एवं सी एम के करीबियों के सेल कंपनियों में निवेश मामले में आज सुनवाई के बाद हाईकोर्ट ने यह निर्देश दिया है। Jharkhand से चलने वाली बीस ट्रेनें पच्चीस से तीस मई तक रहेगी रद्द। बैडेल शक्तिगढ़ रेल सेक्शन में बैडेल और मंगरा स्टेशन के बीच तीसरी लाइन को चालू करने को लेकर इंटरलॉकिंग कार्य किया जाना है। इसके लिए बहत्तर घंटे का ब्लॉक लिया जाएगा।
इस कारण सत्ताईस मई पंद्रह बजे से तीस मई को पंद्रह बजे तक बैंडेल, आदि सप्तोग्राम और मंगरा स्टेशनों पर ट्रैफिक एवं पावर ब्लॉक रहेगी। इस दौरान कई ट्रेनों को रद्द किया गया है, जबकि कुछ ट्रेनों के समय में फेरबदल हुआ है। यह जानकारी आसनसोल डिवीजन की ओर से प्रेस रिलीज जारी कर दी गई है। Jharkhand में लगातार घट रही है पेट्रोल सब्सिडी लेने वाले की संख्या। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों से राहत दिलाने के लिए Jharkhand सरकार ने राशन कार्डधारियों को पेट्रोल पर पच्चीस रुपये प्रति लीटर सब्सिडी देने की योजना शुरू की है। इसके बावजूद सब्सिडी लेने वालों की संख्या लगातार घटती जा रही है। बता दें, पेट्रोल की कीमत सौ रुपये होने के बावजूद राशन कार्डधारी इस योजना का लाभ नहीं ले रहे। जनवरी में जहां पेट्रोल सब्सिडी लेने वालों की संख्या एक लाख पंद्रह हजार थी, जो तेईस मई को घटकर तेरह हजार आठ सौ नौ हो गई है। बता दें, राज्य सरकार ने पेट्रोल सब्सिडी योजना शुरू करने के बाद री रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू की है। इसके तहत इस योजना के लाभ लेने वालों को हर माह री रजिस्ट्रेशन करना है। Jharkhand में शराब खरीद बिक्री की व्यवस्था फेल। Jharkhand में शराब की खरीद बिक्री की सरकारी व्यवस्था फेल हो गई है। शराब की खरीद बिक्री का काम ऑनलाइन मोड से मैनुअल पर चला गया है। ज़्यादा मात्रा में शराब की खरीद करने वाले बार और क्लबों को डिजिटल पेमेंट की सुविधा भी बंद कर दी गई है। मनपसंद ब्रांड भी नहीं मिल रहे हैं। उपलब्ध ब्रांडों में भी राशनिंग कर चुनिंदा ब्रांडों की सप्लाई बार और क्लबों को दी जा रही है। बार और क्लबों को शराब की होलसेल खरीद पर मिलने वाली छूट भी बंद हो गई है। बता दें, पहली मई से राज्य में शराब का कारोबार जे एस बी सी एल के माध्यम से हो रहा है। निशिकांत दुबे ने पूछा, हेमंत सोरेन जी अब कौन बचाएगा? Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बेहद आक्रामक तरीके से हमलावर रहे भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने फिर से हल्ला बोला है। बीते दिन हेमंत सोरेन खदान लीज मामला और सेल कंपनियों के मामले में सी बी आई जांच पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई पर उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में राज्य सरकार के वकील और मैनेजर दोनों फेल हो गए हैं, अब उन्हें कौन बचाएगा? अब Jharkhand के राज्यसभा टिकट में मुख्यमंत्री जी कैसे निर्णय करेंगे? सांसद ने कहा कि भारत की न्यायपालिका ईमानदारी से कानून पर चलती है, दबाव से नहीं। Jharkhand हाईकोर्ट में एक जून को सुनवाई तय होने पर निशिकांत ने कहा कि तब तक तो राज्यसभा के उम्मीदवार तय हो जाएगी। विशाल चौधरी दस दिन में दस करोड़ ट्रांजैक्शन। भारतीय प्रशासनिक सेवा के निलंबित अधिकारी पूजा सिंघल पर प्रवर्तन निदेशालय की नकेल कसने के बाद Jharkhand में नौकरशाह दलाल सिंडिकेटेड की परत दर परत खुल रही है। बता दें, इसी सिंडिकेटेड का एक अहम नाम है विशाल चौधरी। नौकरशाहों की काली कमाई खपाने से लेकर उनके लिए मौज मस्ती का इंतजाम करने वाले विशाल चौधरी ई डी के हाथे चढ़ चुका है। इस शातिर के यहाँ जब ई डी के अफसरों ने धावा बोला तो इसने अपना एप्पल मोबाइल कचरे के डिब्बे में डाल दिया।
ई डी को इसके पास से हाल के दिनों में लगभग दस करोड़ रुपए के ट्रांजैक्शन के दस्तावेज हासिल करने में सफलता मिली है। ई डी ने उसे हिरासत में लेकर पूछताछ करना आरंभ किया है। पूजा सिंघल को फिर जाना होगा जेल। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार आई ए एस अधिकारी पूजा सिंघल की ई डी रिमांड की अवधि पच्चीस मई को पूरी हो रही है। ई डी की टीम ने पूजा सिंघल को बीस मई को तीसरी बार पूछताछ के लिए पाँच दिनों की रिमांड पर लिया था, जिसकी अवधि बुधवार को समाप्त हो रही है। अब उन्हें बुधवार को ई डी के विशेष न्यायाधीश पी के शर्मा की अदालत में पेश किया जाएगा, जहां से उसे बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार भेज दिया जाएगा। सोनिया हेमंत आज दिल्ली में बनाएंगे रणनीति। Jharkhand से राज्यसभा की दो सीटों में से एक सत्ताधारी गठबंधन के खाते में जाना तय माना जा रहा है और इसके लिए सत्ताधारी गठबंधन में जीत चल रही है। कांग्रेस किसी भी हाल में इस सीट पर अपनी दावेदारी नहीं छोड़ना चाहती और इसके लिए प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम से लेकर प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे तक मुख्यमंत्री से वार्ता कर चुके हैं। अब मुख्यमंत्री ने कांग्रेस नेताओं को आश्वासन दिया था कि वे पार्टी में इस मुद्दे पर बात करके कोई निर्णय लेंगे। धन्यवाद।